हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel IT Foundation Classes में। तो guys, electronic mechanics second year का original question paper यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाला हूँ। जितने भी students electronic mechanics second year वाले हैं और अपने ITI CBT exams की शानदार तैयारी करना चाह रहे हैं, वो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, ताकि स्टूडेंट्स आप सभी को पता चल सके कि ITI CBT exam में कैसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, कंप्यूटर में एसएमपीएस क्या होता है। एसएमपीएस आपको पता है स्विच मोड पावर सप्लाई है ये, और ये होता क्या है इसी के बारे में यहाँ पे पूछा गया है। एक्चुअल में देखिए यार, what is the advantage, English में अगर आप इस क्वेश्चन को पढ़ोगे तब जाके आंसर इसका सही से ढूंढ पाओगे, अन्यथा अगर हिंदी में पढ़ते हैं तो थोड़ा सा कंफ्यूजन, डाउट ये जो है उत्पन्न कर रहा है। तो जनरली मैं स्टूडेंट से हमेशा कहता हूँ, अगर आपको क्वेश्चन पढ़ के आंसर समझ नहीं आए तो आप लोग जो है फिर इंग्लिश में पढ़ो क्वेश्चन को। What is, what is the advantage of S M P S in computer. S M P S में एडवांटेज क्या है? एडवांटेज का मतलब आप समझ रहे हो फ़ायदा क्या है। तो एस एम पी एस का फ़ायदा हमसे पूछा गया है, फ़ायदा होता है हाई एफिशिएंसी, ठीक है, उच्च दक्षता, एस एम पी एस की उच्च दक्षता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद में, कंप्यूटर में दस्तावेज की हार्ड कॉपी बनाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? कंप्यूटर में दस्तावेज, दस्तावेज मतलब डॉक्यूमेंट्स की हार्ड कॉपी बनाने के लिए हम किसका यूज करेंगे यार? हार्ड कॉपी निकालने के लिए। देखो सॉफ्ट कॉपी तो कंप्यूटर के अंदर रहती है, अब हार्ड कॉपी बनाना है हमें, हार्ड कॉपी प्रोड्यूस करना है, उत्पन्न करना है, तो हम किसका यूज़ करेंगे? प्रिंटर का यूज़ करेंगे। भाई मॉनिटर से बन सकती है क्या हार्ड कॉपी? नहीं। स्पीकर से भी नहीं बन सकती, मॉडेम से, मॉडेम से भी नहीं बन सकती। किससे बनेगी? प्रिंटर से हार्ड कॉपी प्रोड्यूस हो जाएगी, ठीक है, हार्ड कॉपी अपने पास बन जाएगी प्रिंटर से। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एस एम पी एस ने कंप्यूटर मदरबोर्ड को कौन सा संकेत भेजा है? देखिए यार समझिएगा क्या है कि which signal is send by S M P S. S M P S जो है कौन सा सिग्नल भेजता है? आपको पता है S M P S switch mode power supply, power supply है तो वो पावर ही तो देगा यार, है कि नहीं है? पेरिफेरल संकेत नहीं देगा, प्रोसेसर संकेत बिल्कुल नहीं देगा, power good signal, good power संकेत, अच्छा जो है पावर का संकेत, मतलब जो इलेक्ट्रिक सप्लाई है वो देगा, बिल्कुल देगा, ठीक है। तो ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर एस एम पी एस के पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन सर्किट में किस आईसी का उपयोग किया जाता है? पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन मतलब P W M, pulse width modulation, कभी कभार पी डब्ल्यू एम का फुल फॉर्म भी पूछ लिया जाता है। पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन सर्किट जो है उसमें कौन सी आईसी का यूज करते हैं? कौन सी आईसी होती है गाइस? वहां पे आईसी यूज होती है T L four nine four, right answer हो गया ऑप्शन डी।
बढ़ते हैं इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कन्वर्टर का प्रकार क्या है। यहाँ पे यार देखो कन्वर्टर बना हुआ है, इस कन्वर्टर का प्रकार क्या है यही हमसे पूछा गया है। तो यहाँ पे जो है ये जो कन्वर्टर है वो डीसी टू एसी कन्वर्टर नहीं है, फ्लाई बैक कन्वर्टर है। कौन सा कन्वर्टर है students? Fly back converter. Right answer हो गया ऑप्शन बी। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइबर फाइबर ऑप्टिक संचार चैनल के टर्मिनल पर सिग्नल को परिवर्तित करने के लिए किस इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल को, देखो किस जगह, फाइबर ऑप्टिकल संचार चैनल के टर्मिनल सिग्नल को, टर्मिनल पर सिग्नल को, ठीक है, टर्मिनल पर सिग्नल को परिवर्तित करने के लिए कौन से इलेक्ट्रॉनिक, ये तो आपको पता ही है फोटो डिटेक्टर होता है। कौन होता है? फोटो डिटेक्टर, जो सिग्नल को कन्वर्ट करता है। अरे भाई फोटो को ही तो फिर संकेत में चेंज करेगा, फिर संकेत को वापस फोटो में चेंज करेगा, तो वो होता है फोटो डिटेक्टर। राइट आंसर हो गया अपना ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सभी खंडों के सात खंड प्रदर्शन एनोड प्रकार का साथ जुड़े होते हैं। अब देखो ये भी हिंदी में उतना समझ नहीं आएगा, इसी को इंग्लिश में पढ़ते हैं। Which type of seven segment display anode of all segments are connected together. तो कॉमन एनोड टाइप में होता है ऐसा, सेवन सेगमेंट्स आपको पता है डिजिटल डिस्प्ले के अंदर जो सेवन सेगमेंट है, कॉमन एनोड टाइप जो है उसमें क्या होता है, सभी जो सेवन सेगमेंट एनोड डिस्प्ले है, all segments are connected together, सारे सेगमेंट्स जो है साथ जुड़े रहते हैं। S M D I C package के प्रकार क्या है, यहाँ पे देखो what is type of S M D I C package, S M D I C package के प्रकार क्या है, तो ये जो है एल सी सी प्रकार का है। कौन से प्रकार का है? एल सी सी। राइट आंसर हो गया ऑप्शन ई। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा बल्ब अवस्था और परिवेश के तापमान के कारण रंग बदलता है। Which bulb changes the colour due to age and ambient temperature. Age और एम्बियंट टेम्परेचर के कारण अपना कलर ही बदल दी, वो कौन सा बल्ब होता है स्टूडेंट्स? वो बल्ब होता है ऑप्शन ए एलईडी बल्ब। कौन सा बल्ब होता है? एलईडी बल्ब, ठीक है। जैसा उसमें गैस वगैरह फिल करेंगे वो अपना कलर चेंज कर लेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा कंपोनेंट जो मेमोरी को कमांड पढ़ता है, मेमोरी से कमांड पढ़ता है और निष्पादित करता है, उसको तो रैंडम एक्सेस मेमोरी कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? Random access memory. Option C हो गया राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है एकल मोड ऑप्टिकल फाइबर का मुख्य व्यास आकार क्या है? एकल मोड ऑप्टिकल फायर फाइबर का मुख्य व्यास आकार क्या है? तो गाइस मुख्य व्यास आकार जो है वो होता है तीन पॉइंट पाँच गुणा दस की घात माइनस चार इंच, ठीक है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस प्रकार की एफएम डिटेक्टर अवधारणा आवर्ती प्रतिक्रिया विशेषताओं वक्र का उत्पादन करती है? किस प्रकार की करती है गाइस? तो ऑप्शन है यहाँ पे ऑप्शंस में दे रखे हैं Foster Seeley FM detector, option B में है एफएम स्लोप डिटेक्टर, तो ये स्लोप ही तो है यहाँ पे, FM slope detector, option B जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कौन सी सामग्री प्रकाश ऊर्जा को बिजली में बदलती है? ये तो आपको पता ही है यार, प्रकाश ऊर्जा को, प्रकाश ऊर्जा को, प्रकाश ऊर्जा आ रही है उसको बिजली में बदलती है। देखो समझना, कई स्टूडेंट्स इसमें फोटो डायोड क्लिक कर सकते हैं, फोटो डायोड नहीं, फोटो डायोड तो प्रकाश गिरने पे प्रचालित होता है, ठीक है, वो तो ऑन हो जाता है। हाँ, प्रकाश ऊर्जा को डायरेक्टली विद्युत ऊर्जा में, बिजली में बदलती है, वो सोलर सेल होते हैं। कौन होते हैं? Solar cell. सोलर के ऊपर अगर प्रकाश गिरेगा तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी, बिजली जो है पैदा होना स्टार्ट हो जाएगी। राइट आंसर हो गया ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद में, कंप्यूटर में प्रयुक्त एस एम पी एस की स्विचिंग आवृत्ति क्या होती है? कंप्यूटर में प्रयुक्त जो एस एम पी एस है उसकी स्विचिंग आवृत्ति होती है 20 किलो हर्ट्ज। कितनी hertz? 20 kilo hertz, option C. Next question देखो, निर्देशों को सहेजने के लिए प्रोसेसर द्वारा किस अनुभाग का उपयोग किया जाता है? प्रोसेसर द्वारा किस अनुभाग सहेजने के लिए मतलब स्टोर करने के लिए, तो मेमोरी स्टोर करने के लिए किसका यूज करते हैं? मेमोरी का। सहेजना मतलब स्टोर करना, ठीक है, सेव इंस्ट्रक्शंस, सेव करना, सहेजना, स्टोर करना, मेमोरी का यूज, ठीक है। राइट आंसर हो गया ऑप्शन डी। पीपीएम का पूर्ण रूप क्या है? देखो पीपीएम की फुल फॉर्म पूछी है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, पल्स पोजीशन मॉड्यूलेशन, ठीक है। पीपीएम का फुल फॉर्म है pulse position modulation, option B right answer. Next question है, नेक्स्ट क्वेश्चन है एसएमपीएस ट्रांसफार्मर में किस प्रकार के कोर का उपयोग किया जाता है? एसएमपीएस ट्रांसफार्मर में जो है हम कौन से प्रकार का कोर करते हैं? फेराइट कोर का। अरे कौन से कोर का? फेराइट कोर का। राइट आंसर हो गया ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद में, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 में दिया हुआ है कौन सा पैरामीटर लोड को नुकसान पहुंचाए बिना फॉल्ट के तहत फ्यूज तत्व को खोलता है? फ्यूज तत्व को कौन सा खोलेगा भाई? रेप्चरिंग कैपेसिटी। कौन सा खोलेगा? रेप्चरिंग कैपेसिटी। ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद में कंप्यूटर सिस्टम में एलबीए का फुल फॉर्म क्या होता है? कंप्यूटर सिस्टम की बात कर रहा है और एलबीए का फुल फॉर्म आपसे पूछ रहा है। तो एलबीए का फुल फॉर्म होता है गाइस अपने पास में large block accessing, large block accessing, ठीक है। राइट आंसर हो गया ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंप्यूटर को इंटरफेस करने के लिए यूएसबी 3.0 की डेटा ट्रांसमिशन गति क्या है? कंप्यूटर को इंटरफेस करने के लिए यूएसबी कि 3.0 की डेटा ट्रांसमिशन गति क्या है? डेटा ट्रांसमिशन गति होती है गाइस छह सौ पच्चीस एम बी पी एस, छह सौ पच्चीस एम बी पी एस, ठीक है। राइट आंसर हो गया ऑप्शन डी। इसके बाद में स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, सेल फोन में I M E I number क्या है? सेल फोन में I M E I number, अरे यार आपको जनरली पूछते भी होंगे, ठीक है। I M E I number जो होता है वो होता है आइडेंटिफाई द स्पेसिफिक डिवाइस, ठीक है। कोई भी डिवाइस है उसके लिए I M E I number एक विशेष होता है, वो उसकी पहचान के लिए बना होता है, ठीक है, विशेष उपकरण की पहचान करने के लिए। राइट आंसर हो गया option C. Question number twenty two, कौन सा विद्युत घटक विद्युत आपूर्ति खंड में निरंतर आउटपुट वोल्टेज को बनाए रखता है, जो एक्स चिन्हित है? एक्स यहाँ पे किसको बता रहा है यार? ये तो जीनर डायोड को बताएगा। देखो यार कैसे पता चला, कैसे पता चला भाई? Unregulated, unregulated input AC to DC है, ठीक है, अनरेगुलेटेड है और रेगुलेटेड डीसी मिल रहा है। यहाँ पे क्या मिल रहा है? रेगुलेटेड। तो रेगुलेशन का काम जो है जीनर डायोड करता है, वो फिक्स डीसी आउटपुट हमें देता है, उसी को बोलते हैं हम रेगुलेटेड डीसी सप्लाई, ठीक है। और ये काम करता कौन है? ये जीनर बाबा करता है। कौन सा बाबा करता है भाई? जीनर बाबा। राइट आंसर हो गया option B. Next question, electronic circuit में बिजली की हानि का संबंध किस पैरामीटर से है? बिजली के हानि का संबंध जो है वो कौन से पैरामीटर से? एटेन्यूएशन से है। कौन से पैरामीटर से स्टूडेंट्स? एटेन्यूएशन से, ठीक है। राइट आंसर हो गया ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्किट ब्रेकर द्वारा बाधित करंट का नाम क्या है? सर्किट ब्रेकर द्वारा बाधित जो करंट है ना, सर्किट ब्रेकर द्वारा, what is the name of the current interrupted by the circuit breaker? Circuit breaker द्वारा जब उसको बोलते हैं प्रोस्पेक्टिव फॉल्ट करंट। क्या बोलते हैं students? Prospective fault current. Right answer हो गया ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद में, टीवी प्रसारण में एंटीना प्रसारण की करने की पर, की क्या विशेषता है? टीवी प्रसारण में एंटीना प्रसारित करने की क्या विशेषता है? क्या विशेषता होती है? Radiates electromagnetic waves, radiates electromagnetic waves, विद्युत चुंबकीय तरंगों को प्रसारित करना। और एंटीना जो होता है ना, एंटीना टीवी प्रसारण में antenna, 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 TV broadcasting, ठीक है, एंटीना प्रसारित करने की जो विशेषता है उस वो विशेषता वही होती है विद्युत चुंबकीय तरंगें उत्पन्न करके उनको प्रसारित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीसीबी का ड्यूअल इनलाइन डीआईएल, देखो ड्यूअल इनलाइन डीआईएल की फुल फॉर्म भी आपसे पूछी जा सकती है, ठीक है। पीसीबी, पीसीबी पर ड्यूअल इनलाइन घटकों में मिलाप के लिए पीड का आकार क्या है? पीड का आकार कैसा होता है? अंडाकार। कैसा होता है भाई? अंडाकार। राइट आंसर हो गया ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी सर्किट आवृत्ति होपिंग तकनीक का उपयोग करती है? होपिंग तकनीक का उपयोग कौन सी आवृत्ति करती है? मिलिट्री। मिलिट्री कौन सी, आ, कौन सी होपिंग तकनीक का उपयोग करती है? कौन सी circuit? Which circuit uses frequency hopping techniques?
फ्रीक्वेंसी होपिंग टेक्निक्स जो है वो कौन सी यूज करते हैं? मिलिट्री सैन्य, ठीक है, राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन ए। इसके बाद में स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रॉक्सिमिटी सेंसर में किस कार्य सिद्धांत का, ओ हुई कितना इजी क्वेश्चन है। प्रॉक्सिमिटी सेंसर से रिलेटेड क्वेश्चन है कि उसका कार्य सिद्धांत क्या है। उसका कार्य सिद्धांत इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड होता है। देखिए कौन सा होता है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड। प्रॉक्सिमिटी सेंसर का कार्य सिद्धांत अगर आपसे पूछे तो आंसर दोगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड। राइट आंसर हो गया ऑप्शन सी। इसके बाद में स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा circuit micro controller micro control controller का उपयोग करता है? माइक्रो कंट्रोलर का उपयोग कौन सा करता है? एम्बेडेड सिस्टम, अंतः स्थापित प्रणाली, ठीक है, कौन सा? एम्बेडेड सिस्टम, अंतः स्थापित प्रणाली। राइट आंसर हो गया option C. SMD next है, एसएमडी उपकरण का नाम क्या है? एसएमडी उपकरण का नाम क्या है? एसएमडी उपकरण यहाँ पे बना हुआ है, इस उपकरण का नाम है हीटेड ट्वीजर्स। क्या नाम है? हीटेड ट्वीजर्स, गरम चिमटी। क्या है भाई? गरम ची-, चिमटी। कौन सा उपकरण है ये? हीटेड ट्वीजर्स, गरम चिमटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपीएस के कार्यबल को बढ़ाने के लिए बनाए गए परिवेश के तापमान को क्या कहा जाता है? What is the ambient temperature maintain to extend the life of UPS. अब इंग्लिश में पढ़ते हैं ना तब जाके सही से समझ में आएगा क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि what is the ambient temperature. Ambient temperature मतलब आप समझते हो आसपास का जो परिवेश का टेम्परेचर है, एम्बिएंट टेम्परेचर, वो कितना बना के रखें कि यूपीएस की लाइफ जो है ना वो बढ़ जाए, मतलब स्वस्थ रहे, बढ़िया रहे। तो वो टेम्परेचर रखना होता है अपन को 15 से 25 डिग्री सेल्सियस। इसीलिए तो यूपीएस के पास में पंखा लगा होता है। क्या लगा होता है स्टूडेंट्स? पंखा, ठीक है, थोड़ा सा, ठीक है। इसके अलावा जो है नॉर्मली उसका टेम्परेचर इतना, मतलब उसको कूलिंग, मतलब नॉर्मल जो है टेम्परेचर वहाँ पे उसको छायादार जगह पे रखना चाहिए। राइट आंसर हो गया option A. Next question, X चिन्हित डिवाइस का नाम क्या है? एक्स चिन्हित डिवाइस जो है इसका नाम क्या है? ये तो चार्जर कंट्रोल है भाई। क्या है? चार्जर कंट्रोल। क्या है ये? चार्जर कंट्रोल, चार्ज कंट्रोल, ठीक है। राइट आंसर हो गया अपना ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीसोल्डरिंग ब्रेड पीसीबी पर जोड़ से पिघला हुआ फ्लक्स कैसे निकलता है? पिघला हुआ जो फ्लक्स है वो कैसे निकलेगा? बाय कैपिलरी सेक्शन, केशिका क्रिया द्वारा। राइट आंसर हो गया अपना ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थैतिक उपकरण का नाम क्या है जो निश्चित डीसी इनपुट वोल्टेज को परिवर्तनीय डीसी परिवर्तनीय, अरे यार डीसी को बदल दे, डीसी वोल्टेज को परिवर्तनीय चेंजिंग डीसी आउटपुट में, उसको डीसी चॉपर बोलते हैं। क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स? डीसी चॉपर। जैसे एसी के अंदर ट्रांसफार्मर होता है जो वोल्टेज के मान को कम या ज़्यादा कर देता है, ठीक उसी तरीके से डीसी के अंदर वोल्टेज के मान को कम या ज़्यादा करने के लिए डीसी चॉपर का यूज किया जाता है। राइट आंसर हो गया ऑप्शन बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा माप इस परीक्षण द्वारा किया जाता है? इस परीक्षण द्वारा कौन सा माप किया जाएगा? तो यहाँ पे देखो डायग्राम बना हुआ है और इसको देख के आप बता सकते हो कि स्ट्रेन मेजरमेंट है। क्या है? स्ट्रेन मेजरमेंट। क्या है स्टूडेंट्स? स्ट्रेन मेजरमेंट, तनाव माप, ठीक है। राइट आंसर हो गया ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद में क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स है, एक भौतिक मात्रा जो उसके संगत विद्युत संकेत में परिवर्तित करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले उपकरण का नाम है। उस उपकरण का नाम है गाइस ट्रांसड्यूसर। क्या है? ट्रांसड्यूसर। राइट आंसर हो गया ऑप्शन ए। इसके बाद में बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स चिन्हित डिवाइस का नाम क्या है? अब ये डायग्राम बना हुआ है और इसमें एक्स बना हुआ है, ठीक ठीक है। दो डायग्राम मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है। दो डायग्राम जो है एक हिंदी के पेपर के लिए, एक इंग्लिश के पेपर के लिए, ठीक है। तो एक्स जो है, एक्स क्या है, यहाँ पे बना हुआ है ना, एक्स दिख रहा होगा डायग्राम में आपको, एक्स दिख रहा है। ये एक्स क्या है? ये है माइक्रो कंट्रोलर। एक्स का मतलब यहाँ पे क्या है? माइक्रो कंट्रोलर, ठीक है। राइट आंसर हो गया अपना ऑप्शन सी। इसके बाद में देखो नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है थ्योरी का, और लास्ट क्वेश्चन जो है उसमें लिखा हुआ है एनालॉग गुणक I C A D six three three का कार्य क्या है? I C A D six three three का कार्य हमसे पूछा है, तो राइट आंसर हो गया option C, generate A M signal. Generate A M signal, A M संकेत उत्पन्न करना, ठीक है। ये हो गया इसका राइट आंसर ऑप्शन सी। तो थ्योरी के ये जो है क्वेश्चंस आपके 38 क्वेश्चंस कंप्लीट है। अब मैं बता रहा हूँ वर्कशॉप कैलकुलेशंस की, ठीक है। वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का फर्स्ट क्वेश्चन है, इंजीनियरिंग ड्राइंग का क्या उपयोग है। अभी है क्वेश्चन कैलकुलेशन एंड साइंस का और ड्राइंग का यूज पूछ रहा है। तो गाइस इंजीनियरिंग ड्राइंग का उपयोग जो है वो होता है for estimation of material and execution of work, सामग्री और कार्य के निष्पादन का आकलन। अरे आकलन करते हैं, यही तो होता है ड्राइंग। जैसे मान लो आपने एक सर्किट के लिए एक ड्राइंग बनाई, तो आपको ये पता चलेगा कि हाँ एक लैंप चाहिए, इतना वायर चाहिए, इतने स्विच सॉकेट चाहिए, ठीक है, इतना एमसीबी चाहिए। तो जो भी सर्किट है उसके लिए एस्टिमेट पता चल जाता है, एस्टिमेट ऑफ द मटेरियल, मतलब आकलन हो जाता है जो भी सामग्री लगेगी उसका, ठीक है। राइट आंसर हो गया ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी विशिष्ट कार्य या प्रक्रिया में विभिन्न मात्राओं और वेग की गणना की विधि के लिए प्रयोग की जाने वाली शब्दावली, उसको तो आकलन कहते हैं। भी क्वेश्चन आया, एस्टिमेशन कहते हैं, ठीक है, आकलन उसे हम कहते हैं, ऑप्शन है इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीरो की घात में उठाई गई किसी भी संख्या का मूल्य। जीरो की घात, अरे यार समझना है, जीरो की घात का मतलब ऐसे बोल रहा है, जीरो की घात ऐसे नहीं, what is the value of any number raise to the power of, raise to the power of zero, मतलब एक तरीके से जैसे मान लो दस है, इसकी पावर जीरो अगर हो जाए तो इसकी वैल्यू एक रहेगी हमेशा। एक्स की पावर जीरो हो जाए तो वैल्यू एक रहेगी, पंद्रह की पावर जीरो हो जाए तो वैल्यू एक रहेगी, ए की पावर जीरो हो जाए तो वैल्यू एक रहेगी, माइनस पाँच की पावर ज़ीरो जाए तो भी वैल्यू एक रहेगी। मतलब किसी की भी पावर अगर ज़ीरो है तो उसकी वैल्यू, उसका मान कितना होता है, एक होता है। बच्चे बच्चे को पता है एट्थ क्लास में ये आठवीं प्रश्नावली में आ जाता है, ठीक है। तो राइट आंसर हो गया ऑप्शन सी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये गुणा कर रहा है, सबको गुणा करेगा और बोल रहा है कि यार इसका मान बताओ। अब देखो यार, आधार समान है, घातें अलग अलग है, यहाँ पे चार है, यहाँ तीन है, यहाँ दो है, यहाँ एक है, तो सभी घातों को जोड़ दो, एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार कितना हो गया दस, तो एक की घात आ गया दस, एक की घात दस। कौन से ऑप्शन में है? ऑप्शन सी में है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the formula for a की पावर एम और ए की पावर मल्टीप्लाइड बाय ए की पावर एन। देखो समझना, जब आधार समान हो और घातें अलग अलग हो तो घातें गुणा में जुड़ जाती है, घातें गुणा में जुड़ जाती है, घातें गुणा में जुड़ जाती है। समझ रहे हो बात को? अरे बोलो समझ रहे हो? तो ए की पावर एम प्लस एन, ठीक है, राइट आंसर हो गया ऑप्शन बी, राइट आंसर हो गया अपना ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मशीन इंजीनियर द्वारा निर्दिष्ट पुस्तिका क्या है? अरे उसको तो मार्क स्टैंडर्ड बोलेंगे, बोलेंगे क्या बोलेंगे? मार्क स्टैंडर्ड, ठीक है, मार्क स्टैंडर्ड, राइट आंसर हो गया ऑप्शन बी। ये हो गए वर्कशॉप कैलकुलेशन साइंस के छह क्वेश्चन, ठीक है, साइंस से रिलेटेड या तीन क्वेश्चन देखो यार साइंस से रिलेटेड यहाँ पे आए, या दो तीन क्वेश्चन जो है मैथ से रिलेटेड आए, तो ऐसा ही आपका सेम पैटर्न रहता है। इसके बाद में देखो ड्राइंग के भी हम छह क्वेश्चन यहाँ पे देखने वाले हैं। निम्न विद्युत प्रतीक क्या दर्शाता है? ये विद्युत प्रतीक बना हुआ है, ये तो आप सभी को पता है यार, ये तो ऑपरेशनल एम्पलीफायर का है। किसका है? ऑपरेशनल एम्पलीफायर का, ऑपरेशनल एम्पलीफायर का। Non inverting signal, inverting signal, ठीक है, आउटपुट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, वो which is the short circuit. Short circuit कौन सा है? शॉर्ट सर्किट कौन सा है? यही है, पहले ऑप्शन में सही बना हुआ है, ये शॉर्ट सर्किट बी में है नहीं, डायग्राम से पूछ रहा है ये, सी में भी शॉर्ट सर्किट नहीं है और डी में भी शॉर्ट सर्किट नहीं है। फर्स्ट ऑप्शन में यहाँ पे शॉर्ट किया हुआ है, तो यही क्या हो गया इसका करेक्ट आंसर। यहाँ से देखो यहाँ तक इस प्रतिरोध को क्या कर रखा है, सूट कर रखा है, ठीक है, तो राइट आंसर हो गया ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद में अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है दिए गए चित्र को पहचानिए। ये जो चित्र है ना इसको पहचानना है, ये तो कोई बता देगा यार, ये तो इंडक्टर है। क्या है? इंडक्टर। क्या है? इंडक्टर। अरे देखो यार बाकी ऑप्शन क्या है, डायोड, कैपेसिटर, रेसिस्टर तो है नहीं। अब कोई भी कुंडली होती है ना, पास पास लपेट कर, तांबे के विद्युत रोधी तार को पास पास लपेट कर बनाई गई कुंडली इंडक्टर के जैसे ही होती है, जिसको हम विद्युत चुंबक या परिनालिका भी कहते हैं। तो विद्युत चुंबक परिनालिका जो है वो तो तब होगी जब बीच में अपन लोहे का टुकड़ा स्थापित कर देंगे, एक चुंबक के जैसे बन जाएगी। हाँ, इंडक्टर भी यही है। इंडक्टर आप देखो यार, फ्रेम कुछ भी लिया हो इसने, कोर कुछ भी ली हो, बट ऊपर अगर तांबे के तार को पास पास ऐसे करके लपेट दिया ना, तो ये क्या बन गया, इंडक्टर बन गया। क्या बन गया स्टूडेंट्स, इंडक्टर बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद में, निम्न विद्युत प्रतीक का नाम बताओ। अब ये देखो यार, सिंपल सा प्रतीक पूछ लिया इसने, ठीक है, बस आपको पता होना चाहिए कि इसको वेरिएबल रेसिस्टर नहीं बोलते, प्रीसेट रेसिस्टर नहीं बोलते, और वेरिएबल पोटेंशियोमीटर नहीं बोलते। क्या बोलते हैं इसको, प्रीसेट पोटेंशियोमीटर। वेरिएबल पोटेंशियोमीटर नहीं बोलेंगे, इसे बोलेंगे प्रीसेट पोटेंशियोमीटर। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, रेसिस्टर के प्रकार को पहचाने। देखो यार, ये काफी बार क्वेश्चन पूछा हुआ है कि ये जो रेसिस्टर का प्रकार है वो कौन सा है, पोटेंशियोमीटर टाइप का रेसिस्टर है, ठीक है, पोटेंशियोमीटर। राइट आंसर हो गया option B, option B potentiometer resistor. Question number six और लास्ट क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन नंबर सिक्स में दिया हुआ है यहाँ पे अपने पास में, वक्र का वह रूप क्या है जो ओम के नियम का प्रतिनिधित्व करता है। ओम के नियम का प्रतिनिधित्व करता है। ओम का नियम जो है वो होता है रेखिक। अरे यार भाई देखो, वक्र का, वक्र मतलब जो ग्राफ बनेगा ना, कर्व बनेगा। अब कर्व ये बनता है, आपको पता है, टेंथ क्लास में भी पढ़े हो आप, ठीक है, और ITI में पढ़े हो। वोल्टेज और करंट के बीच में जब ओम के नियम अनुसार अपन ग्राफ बनाते हैं ना, तो सीधी लाइन जाती है, सीधी है ये, मैं खींच रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ सीधी लाइन खींचने की, सीधी लाइन, ठीक है, सीधी लाइन मतलब लीनियर, उसका वक्र का रूप क्या है, लीनियर, रेखिक है। तो इस तरीके से मैंने आप लोगों को थ्योरी, वर्कशॉप कैलकुलेशन और जो ड्राइंग है इसके टोटल पचास क्वेश्चन बता दिए हैं, ठीक है। थ्योरी के मैंने आप लोगों को बताए हैं अड़तीस क्वेश्चन, फिर छः क्वेश्चन आपके वर्कशॉप कैलकुलेशन साइंस, छः क्वेश्चन इंजीनियरिंग ड्राइंग के। तो फिलहाल इस वीडियो में स्टूडेंट्स इतना ही। आप लोग दो तीन बार इन सभी क्वेश्चंस को अच्छे से जरूर देखिए ताकि ITI CBT exam में किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो। स्टूडेंट्स फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।